तो चलिए फिर एक नए वीडियो में आप लोग को बीच लेकर आ चुके हैं हम सिलेबस के बारे में जानकारी, ठीक है। तो जो भी विद्यार्थी लोग Mechanical ब्रांच के हैं, ठीक है, Mechanical Engineering 3rd semester का स्टूडेंट है, उनके लिए वीडियो होने वाला है। तो जो भी Mechanical वाले हैं उस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेंगे, क्योंकि आप लोग को इसमें क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या पढ़ेंगे तो आप लोग को जो अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आप लोग को दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं होगा। सारी चीज़ें हम आप लोग को बताएंगे इस वीडियो में, तो आप लोग इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहेगा। और जो लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप लोग अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाले वीडियो आप लोग तक सबसे पहले पहले पहुंचे, ठीक है। तो आप लोग को बता दें कि जो भी नए स्टूडेंट है तो आप लोग इस चैनल पे बने रहिएगा। आप लोग को बता दें कि आप लोग सिविल, इलेक्ट्रिकल, Mechanical, ठीक है, तीनों ब्रांचों का आप लोग का यहाँ पे मिलने वाला है। आप लोग का जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है, ऑब्जेक्टिव भी का क्वेश्चन मिलेगा, आप लोग का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी मिलने वाला है यहाँ से, और आप लोग का गेसिंग क्वेश्चन, ठीक है, गेसिंग क्वेश्चन भी मिलेगा। तो आप लोग इस चैनल पर बने रहिएगा, आप लोग को सारी चीज़ें आप लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ से मिलने वाला है। तो आप लोग इस चैनल पर बने रहिएगा, आप लोग को यहाँ पे सारा कंटेंट मिलने वाला है, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं Mechanical का आप लोग जो 3rd semester में आप लोग का क्या क्या पढ़ना है। आप लोग का तो फर्स्ट ईयर खत्म हो चुका है, आप लोग अब सेकंड ईयर में आ गए, ठीक है। फर्स्ट ईयर तो आप लोग का बस बेसिक पेपर आता है वो पढ़ना होता है, लेकिन आप लोग का जैसे ही सेकंड ईयर आता है तो आप लोग पर यहाँ पे क्या रहता है, आप लोग का टेक्निकल पेपर पढ़ने के लिए आ जाता है, ठीक है। आप लोग का टेक्निकल पेपर आप लोग को पढ़ने के आ जाता है, जो कि काफ़ी ही आपको अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम दीजिएगा तो आप लोग को जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोग को यहीं से आता है, ठीक है। तो आप लोग ये दो साल अच्छे से आप लोग को मेहनत करना होगा, आप लोग को किस तरह से करना होगा सारी चीज़ बताएंगे, तो आप लोग बस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, ठीक है। तो चलिए पहले हम आप लोग को बता दें कि आप लोग को पढ़ना क्या है। Mechanical वाले जो भी विद्यार्थी हैं उनको पढ़ना क्या है थर्ड सेम में, हम सारी चीज़ इस वीडियो में बताने वाले हैं, जो कि पहले बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो अपना सिलेबस को, ठीक है, अपना सिलेबस को अच्छी तरह से वो समझ नहीं पाते और पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, जिसके कारण उनको आगे जाके काफ़ी प्रॉब्लम झेलना पड़ता है, क्योंकि उनको कुछ पता भी नहीं होता कि हम लोग का सिलेबस में पढ़ना क्या है, ठीक है। तो चलिए आप लोग इस वीडियो में बने रहिएगा तो आप लोग को पूरी जानकारी हो जाएगी कि आप लोग को 3rd semester mechanical में आप लोग को क्या क्या पढ़ना है, आप लोग को पूरी तरह से याद रहने वाला है, ठीक है। तो चलिए देखिए आप लोग हम थ्योरी पेपर में आप लोग बता दें कि आप लोग का पांच थ्योरी पेपर होता है, ठीक है। तो आप लोग का पांच थ्योरी पेपर होता है, ठीक है। यहाँ पे लिखा गया देखिए पांच थ्योरी पेपर, यहाँ पे देखिए थ्योरी पेपर, तो आप लोग का पांच थ्योरी पेपर जो कि आप लोग को एक्सटर्नल एग्जाम देना हो देने जाना होना होता है उसको अपने सेंटर पे, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट पेपर आप लोग का बेसिक Mechanical Engineering, ठीक है, जिसको हम लोग शॉर्ट में क्या बोलते हैं बीएमई, ठीक है। बेसिक Mechanical Engineering आप लोग का जो कि आप लोग ये तो, तो पहले के से आप लोग को पता होगा एग्जामिनेशन स्कीम क्या होता है। तो 70 मार्क्स जो होता है आप लोग का इंटरनल होता है, 20 मार्क्स का क्लास टेस्ट होता है, 10 मार्क्स टीचर असेसमेंट होता है, टोटल 100 मार्क्स का होता है, जिसमें 28 पासिंग मार्क्स होता है, ठीक है। तो ये तो ये सब तो आप लोग को पता ही हो, होगा। और नेक्स्ट पेपर देखिए आप लोग का क्या होता है, मटेरियल साइंस एंड इंजीनियरिंग, ठीक है। इसका आप लोग को डिस्क्रिप्शन में पूरा बताएंगे आप लोग को कि क्या क्या आप लोग का बेसिक Mechanical पढ़ना है, मटेरियल साइंस में पढ़ना है, ठीक है। तो देखिए मटेरियल साइंस में आप लोग का देखिए आप लोग को ये भी आप लोग का थ्योरी पेपर है, ठीक है। आप लोग को बेसिक Mechanical भी आप लोग का यहाँ पे थ्योरी ही पेपर है, आप लोग को बहुत कम आप लोग को यहाँ से न्यूमेरिकल मिलेगा। और ये देखिए मटेरियल साइंस आप लोग को फुल्ली ये भी आप लोग का थ्योरी पेपर है, ठीक है। तो ये दोनों तो आप लोग का थ्योरी पेपर है। और देखिए यहाँ पे आप लोग को ये भी उतना ही मार्क्स का है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे सारा लिखा गया कि 20 मार्क्स का क्लास टेस्ट है और 10 मार्क्स टीचर असेसमेंट है, और जो 70 मार्क्स है वो क्या है, वो आप लोग का जो एक्सटर्नल एग्जाम देना होगा, ठीक है। तो टोटल 100 मार्क्स का हो गया ये भी। नेक्स्ट पेपर आप लोग देखिए फ्लूइड मैकेनिक्स एंड हाइड्रो हाइड्रोलिक मशीनरी, ठीक है। Fluid mechanics and hydraulic hydraulic machinery क्या है, तो ये आप लोग को बता दें कि आप लोग का ये थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल, ठीक है, आप लोग का ये थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल पेपर है, इसमें आप लोग का ज़्यादा वेटेज जाता है न्यूमेरिकल का, ठीक है। तो इस पेपर को आप लोग अच्छी तरह से पढ़ना है ताकि आप लोग को अगर कॉम्पिटेटिव एग्जाम देते हैं तो आप लोग को ये पेपर दोबारा वहाँ पर पढ़ना ना पड़े, ठीक है। तो आप लोग अब आ गए ब्रांच पेपर में, तो आप लोग को इसको अच्छे से पढ़ना होगा ताकि आप लोग को फिर दोबारा पढ़ने की जरूरत ना हो। फिर अगर आप कोई भी अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम देंगे तो आप लोग को फिर दोबारा पढ़ने की जरूरत ना हो, आप लोग यहीं से अच्छी तरह से पढ़ लेना है, ठीक है। नेक्स्ट पेपर देखिए क्या है, तो नेक्स्ट है मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग आप लोग को है, ये भी आप लोग देखिए सेवेंटी मार्क्स का इंटरनल होगा, बीस मार्क्स का लास्ट, दस मार्क्स टीचर असेसमेंट, ठीक है। तो आप लोग देखिए मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग भी आप लोग का एक थ्योरी पेपर है, ठीक है। फुल्ली आप लोग का ये थ्योरी पेपर है मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग, तो आप लोग इसको पूरे पढ़ना है। इसमें भी आप लोग का पाँच यूनिट, ठीक है, आप लोग का टोटल पांच थ्योरी पेपर है जिसमें सभी में आप लोग का पांच पांच यूनिट देखने को मिलेगा। नेक्स्ट पेपर आप लोग का क्या है, तो थर्मल इंजीनियरिंग, ठीक है। थर्मल इंजीनियरिंग आप लोग का थ्योरी पेपर में है, तो थर्मल इंजीनियरिंग देखिए आप लोग ये थर्मल इंजीनियरिंग क्या है, तो ये आप लोग को दोनों है, ठीक है। जैसा कि आप लोग को हम बताएं कि fluid machine fluid mechanics and hydraulic machinery है, वैसा ही आप लोग का थर्मल इंजीनियरिंग वन है, ठीक है। थर्मल इंजीनियरिंग वन आप लोग का 3rd semester मिलेगा और 4th semester में जैसे ही आप लोग जाइएगा तो वहाँ पे थर्मल इंजीनियरिंग टू मिलने वाला है, ठीक है। तो आप लोग थर्मल इंजीनियरिंग वन में आप लोग का बस बेसिक पढ़ना है, ठीक है। बेसिक आप लोग को यहाँ पे मिलेगा, आप लोग को यहाँ पे थ्योरी, ठीक है, थ्योरी प्लस यहाँ से आप लोग को न्यूमेरिकल भी मिलेगा, ठीक है, न्यूमेरिकल भी मिलेगा। तो आप लोग इसको भी आप लोग को अच्छे से पढ़ना है, थर्मल और फ्लूइड को, ठीक है। ये दोनों क्योंकि न्यूमेरिकल पेपर है, आप लोग को बता दें कि सब, सभी स्टूडेंट का जो वीकनेस होता है, कमजोरी होता है, वो इसी दो पेपर में होता है। इसी को आप लोग अच्छे तरह से नहीं पढ़ पाते, जिसके कारण बहुत सारे स्टूडेंट का इस पेपर में कैरी लगता है, ठीक है। तो आप लोग इसको, ये दोनों पेपर को, न्यूमेरिकल पेपर को अच्छी तरह से पढ़ना है। ये दोनों न्यूमेरिकल पेपर आप लोग को आगे जाकर बहुत ही काम आने वाला है, ठीक है। आप लोग कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम दीजिएगा तो आप लोग को ये सभी जितने भी आप लोग को ब्रांच पेपर दिख रहा है, ये सभी से आप लोग को वहाँ पे क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो आप लोग दो साल को अच्छे से मेहनत करना है। नेक्स्ट देखिए आप लोग को प्रैक्टिकल, ठीक है। तो प्रैक्टिकल में आप लोग को किस तरह होता है, तो प्रैक्टिकल में आप लोग को चार इस बार प्रैक्टिकल, एक तो मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग का प्रैक्टिकल है, लैब है, और नेक्स्ट देखिए fluid mechanics and hydraulic machinery का है, और नेक्स्ट है वेब टेक्नोलॉजी, ठीक है। वेब टेक्नोलॉजी का भी आप लोग का लैब है, और एक है थर्मल इंजीनियरिंग लैब वन का, ठीक है। तो इसमें देखिए आप लोग का जो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग का लैब है वो पचास मार्क्स का होगा, और फ्लूइड का पच्चीस होगा, और वेब टेक्नोलॉजी पच्चीस होगा, और थर्मल का पच्चीस होगा, ठीक है। यहाँ से मैन्युफैक्चरिंग का ओनली पचास मार्क्स का होगा, जिसमें से आप लोग को पंद्रह इंटरनल, ठीक है, पंद्रह सात सात ये सब क्या इंटरनल मिलेगा, और एक्सटर्नल क्या मिलेगा तो पैंतीस अठारह अठारह अठारह, ठीक है। ये पैंतीस आप लोग एक्सटर्नल, पहले आप लोग का वाइवा नहीं होता था, लेकिन इस बार से आप लोग का एक्सटर्नल ये भी होता है, क्योंकि अगर आप लोग इसमें अच्छा करते हैं वाइवा एग्जाम में तभी आप लोग को यहाँ पे अच्छा मार्क्स मिलने वाला है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ से आप लोग बता दें कि Mechanical के जितने हैं उनके लिए चार लैब होगा, ठीक है, 3rd semester में। और हम टर्म वर्क की बात कर लें तो देखिए टर्म वर्क में आप लोग का तीन टर्म वर्क है, ठीक है। Mechanical जो भी 3rd semester है उनका तीन टर्म वर्क है। एक तो आप लोग का essence of Indian knowledge tradition, ये आप लोग का पचास मार्क्स का है, ठीक है। और एक है पाइथन, ठीक है, पाइथन भी आप लोग का पच्चीस मार्क्स का है, इसमें से आप लोग का अठारह मार्क्स एक्सटर्नल और सात मार्क्स इंटरनल द्वारा। नेक्स्ट देखिए ट्वेल्व नंबर में आप लोग का टर्म वर्क है एक समर इंटर्नशिप, ठीक है। समर इंटर्नशिप आप लोग का चार वीक का होगा, कोई भी आप लोग को कंपनी के थ्रू आप लोग को वहाँ पे इंटर्नशिप करना होगा, ठीक है। वो इसका आप लोग का पचास मार्क्स का होने वाला है, जिसमें पंद्रह मार्क्स इंटरनल होगा और पैंतीस मार्क्स एक्सटर्नल होगा, ठीक है।
समर इंटर्नशिप आप लोग को करना काफ़ी ही जरूरी होता है, ठीक है। चलिए इतना देखिए आप लोग को मेनली रूप से syllabus में पढ़ना है। अब हम बात करते हैं कि आप लोग टोटल मार्क्स आप लोग बताते हैं कि सेवन हंड्रेड फिफ्टी मार्क्स का आप लोग का टोटल मार्क्स का होता है एग्जाम, ठीक है। तो चलिए हम बता दें कि अब आप लोग को जो बेसिक mechanical में आप लोग को क्या क्या पढ़ना है, कितना यूनिट है, ठीक है, हम इस चीज़ के बारे में बता देते हैं। अगर हम आप लोग को डीपली बताएंगे तो वीडियो काफ़ी ही लॉन्ग हो जाएगा, इसलिए हम आप लोग को थोड़ा बहुत आप लोग को जो भी इंपॉर्टेंट है वो हम आप लोग को बताने वाले हैं। फर्स्ट यूनिट में आप लोग देखिए बेसिक mechanical में क्या पढ़ना है, इंट्रोडक्शन टू थर्मोडायनेमिक, ठीक है, जिसमें से आप लोग का first law, second law, zeroth law ये सब पढ़ना है, ठीक है। और कंसेप्ट ऑफ हीट इंजन, ठीक है, हीट इंजन में आप लोग को ये सब देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे रेफ्रिजरेटर का एफिशिएंसी, सीओपी निकालना, और देखिए यहाँ पे है कार्नोट साइकिल, इसका पीवीटीएस डायग्राम, ये सब देखिए आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे देखिए सिंपल न्यूमेरिकल लिखा गया, आप लोग को बस कुछ न्यूमेरिकल कर लेना है इससे सिंपल सिंपल। और बेसिक mechanical के यूनिट टू में देखिए heat transfer and thermal power plant है, ओवरऑल हीट ट्रांसफर है, fire tube and water tube boiler है, ठीक है। और देखिए यूनिट थ्री में आप लोग का स्टीम टर्बाइन है, इंटरनल कंबसन इंजन है, ठीक है, ये सब को आप लोग को पढ़ना होगा। नेक्स्ट देखिए यूनिट फोर में आप लोग को पढ़ना है मटेरियल एंड मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस क्या क्या होता है, मेटल वर्किंग क्या होता है, गैस वेल्डिंग क्या होता है, ये सभी को आपको बेसिक mechanical पढ़ना है। यूनिट नंबर फाइव में पढ़ना है machine tool and machining process क्या होता है, मिलिंग मशीन एंड टाइप्स क्या होता है, उसका क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म क्या होता है, ठीक है, ये सभी को आप लोग को बेसिक mechanical बस ये पांच यूनिट को आप लोग को अच्छी तरह से पढ़ना है। नेक्स्ट देखिए आप लोग का क्या है, तो नेक्स्ट आप लोग का मटेरियल साइंस, ठीक है, मटेरियल साइंस एंड इंजीनियरिंग में भी आप लोग का पांच पेपर है। फर्स्ट यूनिट में आप लोग का देखिए यहाँ पे क्रिस्टल स्ट्रक्चर एंड बॉन्ड के बारे में है, नेक्स्ट है बॉन्ड एंड सॉलिड के बारे में। फिर यूनिट टू में बात किया है तो यूनिट टू में देखिए आप लोग का phase diagram ferrous and non ferrous के लिए यहाँ पे है और आयरन ओर्स के लिए, ठीक है। नेक्स्ट यूनिट देखिए यूनिट नंबर थर्ड की बात किया जाए तो यूनिट नंबर थर्ड में देखिए non ferrous metal and alloy के है और एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग एलॉय, ये सब बारे में पढ़ना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए मटेरियल साइंस के यूनिट नंबर फोर में आप लोग को failure analysis of testing material, ठीक है, हम लोग टेस्टिंग कोई भी मटेरियल को टेस्ट करते हैं तो उसका फेलुअर क्या होता है, कैसे वो फेल होता है, ये सब के बारे में पढ़ना है यूनिट नंबर फोर में, ठीक है। और डिस्क्रिप्टिव टेस्टिंग क्या होता है, non non district destructive testing क्या होता है, ये सब के बारे में पढ़ना है, ठीक है। यूनिट नंबर पांच में देखिए आप लोगों को पढ़ना है कोरिजन, ठीक है, कोरिजन और surface engineering, surface engineering process क्या होता है, सरफेस एनालिसिस क्या होता है, ठीक है, आप लोग यूनिट फाइव में पढ़ना है। नेक्स्ट देखिए हम लोग पेपर की बात करें तो यहाँ पर फ्लूइड मशीन, फ्लूइड मैकेनिक्स, ठीक है, fluid mechanics and hydraulic machinery में देखिए यूनिट नंबर वन में आप लोग का प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड, ठीक है, फ्लूइड का कौन कौन सा प्रॉपर्टीज होता है वो सब, फ्लूइड प्रेशर एंड मेजरमेंट क्या होता है, concept of total pressure and immersed bodies, ये सब क्या होता है, ये सब को पढ़ना है। यूनिट नंबर टू में देखिए फ्लूइड फ्लो, ठीक है, फ्लूइड फ्लो के बारे में principle of operation and venturi meter, orifice meter, pitot tube, ठीक है, ये सबको फ्लो थ्रू पाइप्स, ठीक है, laminar, Darcy equation, Chezy equation, ठीक है, यूनिट नंबर टू में आप लोग को ये सब पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप लोग को साफ लिखा हुआ रहता है न्यूमेरिकल, ठीक है, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आप लोग को जहाँ पे दिखता है आप लोग उसके बारे में न्यूमेरिकल आप लोग जरूर सॉल्व कीजिए। देखिए आप लोग सभी यूनिट में मैक्सिमम मिल जाएगा फ्लूइड में। यहाँ पे भी देखिए आप लोग को सिंपल न्यूमेरिकल यूनिट नंबर फर्स्ट में भी लिखा गया है, ठीक है।
नेक्स्ट यूनिट की बात किया जाए तो यूनिट नंबर थ्री, ठीक है, यूनिट नंबर थ्री में आप लोग को इंपैक्ट ऑफ जेट के बारे में पढ़ना है। यहाँ पे देखिए सिंपल न्यूमेरिकल, आप लोग को फ्लूइड मैकेनिक्स ऐसा पेपर है, आप लोग को सभी यूनिट में आप लोग को यहाँ पे न्यूमेरिकल मिलेगा, ठीक है। आप लोग सभी न्यूमेरिकल को आप लोग को करना है क्योंकि आप लोग को ऐसे न्यूमेरिकल आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। यूनिट नंबर फोर की बात किया जाए तो हाइड्रोलिक टर्बाइन के बारे में पढ़ना है, कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है, पेल्टन व्हील टर्बाइन, कैप्लन टर्बाइन, ये सब ड्राफ्ट ट्यूब टर्बाइन, ये सब क्या होता है उसके बारे में आप लोग को अच्छी तरह से पढ़ना है। फिर कैलकुलेशन आप लोग को करना है work power and efficiency turbine का, ठीक है, टर्बाइन का एफिशिएंसी निकालना है, उसका वर्क डन पावर निकालना है। यहाँ से भी आप लोग को सिंपल न्यूमेरिकल पूछा जाता है, ठीक है। लिखा हुआ रहता है सिंपल न्यूमेरिकल, लेकिन आप लोग न्यूमेरिकल को जरूर अच्छी तरह से करना, आप लोग ये नहीं समझना कि सिंपल लिखा हुआ है तो सिंपल ही पूछा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आप लोग का unit number five centrifugal pumps, concept of multi stage क्या होता है, रिसिप्रोकेटिंग पंप क्या होता है, ये सब बारे में आप लोग को यूनिट नंबर फाइव में पढ़ना है फ्लूइड मैकेनिक्स, ठीक है। इसको इसको आप लोग को अच्छी तरह से पढ़ना है। ये सभी आप लोग का ब्रांच पेपर है, ये मत समझिएगा कि फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर है या सेकंड सेमेस्टर का पेपर कि हम लोग इसको कभी भी पढ़ेंगे जैसे ट्वेल्व में पढ़ें, ठीक है। लेकिन इस प्रकार नहीं, इसको आपको ब्रांच पेपर है तो आप लोग इस तरह से पढ़ना है कि आप लोग फिर इसको दोबारा पढ़ने की जरूरत ना पड़े, आप लोग इस तरह, इस तरह आप लोग को इस बार से पढ़ना है, ठीक है। क्योंकि आप लोग फिर आप लोग कंपटीशन का एग्जाम दे रहे हैं तो आप लोग के पास काफ़ी कम समय बचेगा आप लोग को टोटल पेपर को पढ़ने के लिए, ठीक है। तो आप लोग उसको अच्छी तरह से अभी से ही पढ़ना होगा। मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग में देखिए आप लोग का पांच यूनिट इसमें भी आप लोग का है। तो फर्स्ट यूनिट में आप लोग का है कटिंग फ्लूइड एंड लुब्रिकेंट्स के बारे में आप लोग को जानना है, लेथ ऑपरेशन क्या क्या होता है, लेथ में कौन कौन सा लेथ मशीन होता है, टाइप्स ऑफ लेथ क्या होता है, ये सब के बारे में आप लोग को जानना है। यूनिट नंबर टू में देखिए आप लोग का है, यूनिट नंबर टू में है ब्रोचिंग मशीन, ठीक है, ब्रोचिंग मशीन का इंट्रोडक्शन, ड्रिलिंग मशीन क्या होता है, वेल्डिंग क्या होता है, मिलिंग क्या होता है, ये सब यूनिट नंबर थर्ड में आप लोग को पढ़ना है। नेक्स्ट देखिए यूनिट बात करें तो यूनिट नंबर फोर में गियर मेकिंग, ठीक है, gear making, gear hobbing, press working, ठीक है, ये सब की गियर को हम लोग कैसे बनाते हैं, क्या करते हैं, ये सब सारा चीज़ क्या ऑपरेशन होता है, सभी आप लोग को इस बारे में पढ़ना है यूनिट नंबर फोर्थ में, ठीक है। यूनिट नंबर फाइव में देखिए क्या है, ग्राइंडिंग, ठीक है, ग्राइंडिंग एंड फिनिशिंग प्रोसेस क्या होता है, factor affecting selection, standard making system क्या होता है, ग्राइंडिंग मशीन क्लासिफिकेशन उसका पढ़ना है, हॉट डिपिंग क्या होता है, ये सब बारे में आप लोग को पढ़ना है यूनिट नंबर फाइव में, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग में। चलिए थर्मल की बात करें तो थर्मल में भी आप लोग को बता दें कि सभी पेपर में आप लोग को पाँच यूनिट पढ़, पाँच यूनिट पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। तो थर्मल में देखिए आप लोग का पाँच यूनिट है। फर्स्ट यूनिट में आप लोग का यहाँ पे source of energy, solar energy क्या होता है, बाइंड एनर्जी क्या होता है, इस सभी के बारे में, नॉन रिन्यूएबल, रिन्यूएबल एनर्जी क्या होता है, इस सभी बारे में आप लोग को यूनिट नंबर फर्स्ट में पढ़ना है। यूनिट नंबर सेकंड में आप लोग का इंटरनल कंबसन इंजन, ठीक है, जिसको हम लोग आईसी इंजन बोलते हैं, उसके बारे में आप लोग को पढ़ना होगा। आप लोग को यहाँ से क्वेश्चन आप लोग को हमेशा आता है, एजम्पशन क्या होता है उसका, उसका देखिए आप लोग को ऑटो साइकिल, डीजल साइकिल क्या होता है, इसका P V P S diagram क्या होता है, इंटरनल कंबसन एक्सटर्नल कंबसन में डिफरेंस क्या होता है, ये सब आप लोग को अच्छी तरह से पढ़ना है। Classification of IC engine, IC engine कितने प्रकार का होता है, उसका क्या कंपोनेंट होता है और उसका वर्किंग क्या होता है, four stroke, two stroke, petrol engine, diesel engine का, ये सभी आप लोग का यूनिट नंबर टू में पढ़ना है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे भी देखिए लिखा गया सिंपल न्यूमेरिकल, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए यूनिट की बात किया जाए तो यूनिट नंबर थर्ड में आप लोग को आईसी इंजन के बारे में पढ़ना है। इसमें क्या फ्यूल सिस्टम क्या होता है, इसमें प्रिंसिपल ऑपरेशन क्या होता है, सिंपल जेनिथ कार्बोरेटर का क्या होता है, कूलिंग सिस्टम क्या होता है, इग्निशन सिस्टम क्या होता है, टाइप्स ऑफ लुब्रिकेटिंग सिस्टम इसमें कौन सा यूज करते हैं, ये सभी आप लोग का यूनिट नंबर थर्ड में पढ़ना है। चलिए यूनिट नंबर हम लोग फोर्थ की बात किया जाए थर्मल इंजीनियरिंग का, तो यूनिट नंबर फोर्थ में आप लोग का परफॉर्मेंस ऑफ आईसी इंजन, ठीक है, आईसी इंजन का परफॉर्मेंस निकालना है तो brake power, indicated power, frictional power, ये सबको आप लोग को वहाँ पे एफिशिएंसी निकालना है। नेक्स्ट देखिए परफॉर्मेंस ऑफ टेस्ट, ठीक है, जैसे Morse test, Hurst balance sheet test, ये सभी यूनिट नंबर फोर्थ में पढ़ना है। यूनिट नंबर फाइव में एयर कंप्रेसर, ठीक है, एयर कंप्रेसर और refrigeration and air conditioning refrigeration के बारे में आप लोग पढ़ना है, ठीक है। आप लोग यहाँ देखिए आप लोग को बेसिक पढ़ना है, सभी चीज़ हम बता देते हैं कि बेसिक पढ़ना है। जैसे ही आप लोग नेक्स्ट सेमेस्टर जाइएगा फोर्थ फिफ्थ सिक्स, वैसा ही आप लोग यहाँ पे आप लोग सही पेपर का आप लोग को वहाँ पे थोड़ा डीपली होता जाएगा। जैसे रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग आप लोग को यहाँ पे थोड़ा सा बेसिक मिला है थर्मल में, लेकिन आप लोग जैसे ही जाइएगा फिफ्थ सेम में तो आप लोग वहाँ पे मिलेगा एक, एक आप लोग को सब्जेक्ट ही मिल जाएगा रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग का, ठीक है। तो आप लोग वहाँ पे जाते जाते आप लोग को सारी चीज़ें वहाँ पे सीख जाइएगा, ठीक है। तो आप लोग बेसिक से शुरुआत करते हैं तो आपके लिए काफ़ी ही हेल्पफुल होने वाला है आगे जाके, ठीक है। आप लोग देखिए इसी प्रकार आप लोग को इंजीनियरिंग का जितना भी है पेपर का लाइव है, टर्म बैक है, तो आप लोग इसको पीडीएफ को पाना चाहते हो तो आप लोग टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन हो जाएगा, आपको वहाँ पे सारे चीज़ आप लोग को मिल जाएगी। और जो विद्यार्थी लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करके रखेंगे, क्योंकि आप लोग का ये Polytechnic learning zone जो आप लोग को हमेशा आप लोग को प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन प्रोवाइड कराता है और गेसिंग क्वेश्चन और जो भी भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है वो मिलते रहता है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। आप लोग को इस चैनल पे हमेशा आप लोग का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और गेसिंग क्वेश्चन आप लोग को जो भी होगा हमेशा आपको एग्जाम से पहले ही मिलते रहेगा। तो आप लोग इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लेंगे और अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कर देंगे, ठीक है। तो आप लोग अगर को कुछ अगर डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। हम मिलते हैं जब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में। और अगर Mechanical वाले जो भी विद्यार्थी हैं वो इस वीडियो को जरूर लाइक कर देंगे और हम इलेक्ट्रिकल और सिविल वाले के लिए आप लोग के लिए भी वीडियो आने वाला है, तो आप लोग चैनल पर बने रहेंगे। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।